हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। हम बात करने वाले हैं आज इंटरनेशनल DEVYANI INTERNATIONAL की। आज इसके रिजल्ट आ गए हैं, ओके, और यहाँ पर तो अभी ये पोस्ट नहीं हुए, बट यहाँ पर रिजल्ट आ गए, तो मैं आपको एक ओवरव्यू यहाँ पर रिजल्ट का देते हुए नजर आऊँगा। तो वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे और जानते हैं। तो रिवेन्यू अगर हम आप देखोगे तो कंपनी की रिवेन्यू देख के आपको खुशी होगी कि कंपनी की रिवेन्यू है जो बढ़ती हुई नजर आ रही है। लगभग सात सौ इक्यावन करोड़ रुपए के आसपास का रिवेन्यू है। इससे पहले सात सौ तेरह, इससे पहले पाँच सौ इक्कीस करोड़ के आसपास का यहाँ पर रिवेन्यू था। तो ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे क्या है, रिवेन्यू यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है। एज वेल एज एक्सपेंसेस की बात करें तो कंपनी के एक्सपेंसेस भी साइमल्टेनियसली बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। जहां पर एक साल पहले चार सौ तिहत्तर करोड़ का एक्सपेंस था, अभी यहाँ पर छह सौ इक्यासी करोड़ का एक्सपेंस है, इससे पहले छह सौ छत्तीस करोड़ का एक्सपेंस था। तो एक्सपेंसेस भी साइमल्टेनियसली यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे प्रॉफिट बिफोर एक्सेप्शनल आइटम तो सात सौ, अ, यहाँ पर सत्तर करोड़ रुपए के आसपास का प्रॉफिट है। इससे पहले सतहत्तर था, इससे पहले चार सौ सैंतालीस करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पर नजर आ रहा था। तो प्रॉफिट आप देखेंगे ईयरली बेसिस पे अच्छा है, बट क्वार्टरली बेसिस पे थोड़ा सा यहाँ पर गिरावट होती हुई नजर आई है। और वो गिरावट किस वजह से है अब देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है एक्सेप्शनल आइटम, सॉरी यहाँ पर जो गिरावट है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं जस्ट because of इनके, अ, कॉस्ट मटेरियल, ये इन्फ्लेशन आपको पता ही है किस तरीके से बढ़ा है। और ये करते क्या है कंपनी, यहाँ पर देखिए KFC, PIZZAHUT, COSTA, तो यहाँ पर कॉफी की कीमतें भी बढ़ी है, ओके, एज वेल एज यहाँ पर जो आटा होता है, गेहूं होता है, उसकी कॉस्ट बढ़ती हुई नजर आई है। तो ये बर्गर भी बनाते हैं, ओके, एज वेल एज खाने का पीने का सामान, तो वो इन्फ्लेशन की वजह से यहाँ पर इफेक्ट पड़ता हुआ नजर आया है। और इस, यहाँ पर एक चीज और ऐड होती हुई नजर आई है, एक्सेप्शनल आइटम, जो कि कितना है, ग्यारह करोड़ के आसपास का एक्सेप्शनल आइटम आता हुआ दिखाई दिया, जिसकी वजह से प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें वो भी कम हो गया। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर लगभग छप्पन करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, एक साल पहले छियालीस करोड़ था। तो ईयरली बेसिस पे अभी भी अच्छा है, बट क्वार्टरली बेसिस पे देखेंगे तो एक बड़ी गिरावट यहाँ पर नजर हमें आती हुई दिखाई देती है, जो कि आप यहाँ पर देखेंगे तो कितना है, चौहत्तर करोड़ से छप्पन करोड़ के आसपास का यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आया, प्रॉफिट यहाँ पर होता हुआ नजर आया है। तो कम होता हुआ नजर आया है just because of exceptional item. अब एक्सेप्शनल आइटम है क्या, तो यहाँ पर देखिए ये रिजल्ट है कंसोलिडेट, और एक्सेप्शनल आइटम यहाँ पर मैं थोड़ा सा नीचे जाऊंगा तो आपको यहाँ पर बता, बता देता हूँ कि एक्सेप्शनल आइटम क्या है। तो एक्सेप्शनल आइटम यहाँ पर देखिए, the exceptional item include significant foreign currency fluctuation. आपने देखा है कि किस तरीके से यहाँ पर दूसरी, अ, जितनी भी करेंसीज है, जैसे कि आपने, अ, यूएस और इंडिया की देखी है या यूएस या दूसरी कंट्रीज की देखी है, ओके, क्या बहुत ज्यादा यहाँ पर गैप अप होता हुआ नजर आया, तो वो ही फ्लक्चुएशन होता हुआ नजर आया, जिस वजह से करेंसी लॉस होता हुआ नजर आया है इन्हें। तो यहाँ पर देखिए for subsidiary operating in Nigeria, okay, Nigeria में फॉर सिक्स मंथ एंडेड थर्टी सितंबर दो हज़ार बाईस को अगर हम बात करें तो one one two point nine, okay, यहाँ पर ये करेंसी का लॉस होता हुआ नजर आया है। इसके अलावा यहाँ पर सारी की सारी चीजें होती हुई दिखाई दी है। तो ये जो लॉस है इन शॉर्ट अगर हम बात करें किस वजह से हुआ है, ये जो लॉस है ये करेंसी फ्लक्चुएशन की वजह से आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। ईपीएस भी देखेंगे तो ईपीएस क्वार्टरली बेसिस पे लगभग सेम है, बट सॉरी ईयरली बेसिस पे सेम है, बट ईयर क्वार्टरली बेसिस पे थोड़ा सा कम होता हुआ नजर आया है, मतलब फिर भी ठीक है। और हम यहाँ पर बात करें यहाँ पर स्टैंडर्ड नंबर की, तो स्टैंडर्ड नंबर में ऐसा कोई एक्सेप्शनल आइटम का लॉस नहीं है, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि प्रॉफिट फॉर द पीरियड 60 करोड़ रुपए का है स्टैंडर्ड नंबर में, जो एक साल पहले 40 का था और एक क्वार्टर पहले सड़सठ करोड़ रुपए यहाँ पर दिखाई दे रहा था। तो कंपनी का अगर यहाँ इस बेसिस पे बात करेंगे तो थोड़ा बहुत चल जाता है, बट कंसोलिडेट बेसिस पे ज्यादा यहाँ पर लॉस होता हुआ दिखाई दे रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ फ्लक्चुएशन, जिसकी वजह से यहाँ पर अगर हम बात करें मार्जिन की, तो कंसोलिडेट बेसिस पे जो मार्जिन आते हुए दिखाई दिए, जो मार्जिन यहाँ पर 23% के थे, ओके, अब वो 22% के रह गए हैं। और जो मार्जिन यहाँ पर एक साल पहले 25% के थे, वो मार्जिन आके कितने पे रह गए हैं, वो केवल 22% पे रह गए हैं। तो यहाँ पर मार्जिन क्वार्टरली और ईयरली दोनों बेसिस पे, कंसोलिडेट बेसिस पे यहाँ पर कम होता हुआ नजर आया है। तो इस चीज को हमें यहाँ पर ध्यान देना है, ओके। और यहाँ पर स्टैंड अलोन नंबर भी आप जाएंगे तो स्टैंड अलोन नंबर में भी यहाँ पर आपको गिरावट आती हुई दिखाई देगी। तो कंपनी के रिजल्ट कैसे है, तो कंपनी के रिजल्ट थोड़े से फीके आते हुए दिखाई दिए हैं, ओके, और जिस वजह से इसका इम्पैक्ट यहाँ पर इसके चार्ट पे पड़ेगा। तो यहाँ पर इसके चार्ट को हम स्टडी करेंगे, बट इससे पहले यहाँ पर कुछ और चीजें जान लेते हैं। तो कंपनी की बात करेंगे तो रिजर्व्स कंपनी के देखिए पहली बार पॉजिटिव आए और वो भी अच्छे खासे पाँच सौ छियासठ करोड़ के। बोरोइंग की बात करें, कंपनी के ऊपर बोरोइंग है, ओके, जो कि यहाँ पर इन्हें पे करना पड़ता है ज्यादा अच्छा खासा। यहाँ पर देखिए एक सौ सत्ताईस करोड़, एक सौ उनतीस करोड़, अगर ये बोरोइंग यहाँ पर हटा देंगे तो कंपनी को यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट होता हुआ नजर आएगा। सात करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस एज वेल छियासठ करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है। प्रमोटर्स के पास एज इट इज यहाँ पर शेयर बने हुए 62.8 के। एफ आई ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है, डी आई ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है, पब्लिक से हिस्सेदारी कम हो रही है जो कि एक पॉजिटिव सिग्नल है। बट एक चीज देखिए, कुछ यहाँ पर जो फंड है उन्होंने यहाँ पर अपनी हिस्सेदारी कम करते हुए नजर आए हैं और कुछ लोगों ने यहाँ पर अपनी हिस्सेदारी बेची भी है। तो यहाँ पर पब्लिक को ये शेयर पकड़ाया जा रहा है। यहाँ पर जब ऊपर आ जाता है ना शेयर, तो यहाँ पर इसी तरीके की चीजें होती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर आ, कुछ फंड ने यहाँ पर खरीदा है, कुछ यहाँ पर पब्लिक ने यहाँ पर खरीदते हुए नजर आया है। चार्ट की बात करेंगे और चार्ट में मैं आपको सब कुछ समझाता हुआ नजर आऊंगा, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, INVESTFOREVER चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि आपको वीडियोस मिलती रहे। BUYING-SELLING की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी। और ये हमने एक कोर्स लॉन्च किया आपके लिए जहां पर हम रिसर्च, टेक्निकल, फंडामेंटल सब चीज से रिलेटेड बातें कर रहे हैं, क्लासेस दे रहे हैं one to one, okay, three months की प्रैक्टिकल लर्निंग, स्टॉक, स्टॉक जो STOCK MARKET में यूज किए जाते हैं, कैसे स्टॉक्स को हमने सर्च करना है, वो सब चीज यहाँ पर बताई जाएगी।
और इससे सस्ती और इससे अच्छी क्लास आपको अगर मिल जाए तो मैं फ्री में आपको पढ़ाऊँगा। ये मेरा चैलेंज है double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमारे कोर्स से रिलेटेड जान सकते हैं कि टेक्निकल में क्या सिखाया जा रहा है, रिसर्च में क्या सिखाया जा रहा है, फंडामेंटल में क्या सिखाया जा रहा है और क्या चीज है जो इसकी वजह से मैं आपको बता रहा हूँ कि कब ये शेयर भागेगा और कब ये शेयर यहाँ पर गिरता हुआ नजर आएगा। तो DEVYANI INTERNATIONAL की बात कर लेते हैं। DEVYANI INTERNATIONAL में यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक, एक लाइन खींची हुई है, ओके, उसी लाइन को टच करके ये आज की डेट में ऊपर गया हुआ है। अगर ये लाइन को अगर ये तोड़ देता है, ओके, तो इसके लिए सपोर्ट आ जाएगा एक सौ सतहत्तर रुपए का। मुझे लगता है कि या तो ये इस पर्टिकुलर जोन में यहाँ पर ट्रेड करेगा या फिर ये अगर गिर जाता है तो यहाँ तक दोबारा 143 तक आ सकता है और उसके बाद जब भी ये शेयर भागेगा, ओके, और ये कब तक भाग सकता है, हम्म ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम ले सकता है। और जैसे ही ये इस लेवल को जिस दिन निकालेगा, ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है, इस लाइन को जिस दिन भी निकाल देगा तो याद रखिए उस दिन इस शेयर में अब तेजी होगी। तो अपने पैसे फंसाने का कोई मतलब नहीं बनता, अपने पैसे बेफालतू में लगाने का कोई मतलब नहीं बनता, जब हमें पता चल रही है कि यहाँ पर शेयर केवल घूमता हुआ नजर आ रहा है। एक बार इसने कोशिश करी थी ऊपर जाने की, फिर नीचे आया, इसे सक्सेसफुली ऊपर जाने दीजिए, एक आध दिन टिकने दीजिए, ओके, फिर उसके बाद हम यहाँ पर बाय और सेल के बारे में यहाँ पर विचार करेंगे। तो ये ब्रेकआउट जोन है, बाकी यहाँ पर ये सब सपोर्ट का जोन है, ओके, तब तक यहाँ पर कोई बाइंग नहीं बन रही। स्टेज वन में शेयर चल रहा है, स्टेज वन में चलने दीजिए, कब तक चलेगा नोबडी नोज, ओके, बट जिस दिन यहाँ पर स्टेज वन से निकलेगा तो ये शेयर शूट होता हुआ नजर आएगा और आपको कितने बेहतरीन रिटर्न जो आपने यहाँ पर पेशेंस के साथ वेट किया होगा और जो लोग वेट करेंगे उन्हें रिटर्न मिलेगा, एज वेल एज जो यहाँ पर समझदारी से टाइम पे एंट्री करेंगे उन्हें यहाँ पर रिटर्न मिलते हुए नजर आएँगे और वही रिटर्न बनेंगे जो इन यहाँ पर जो लोग वेट कर रहे हैं और जो यहाँ पर वेट कर रहे हैं। सो BUYING-SELLING की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कोर्स की डिटेल ले लीजिए, नंबर को कांटेक्ट कर लीजिए, वीडियोस को बार-बार देखिए, दूसरी वीडियोस को देखिए, आई बटन पे लिंक है वहाँ पर देखिए, ओके, लास्ट में आपको वीडियोस मिलेगी उस पर जाके आप देखिए, सीखिए, सीखेंगे तो पैसा बनेगा। So thank you so much, God bless.